नमस्ते बच्चों, आज की इस तासिका में आप सबका स्वागत है। बच्चों, आप कैसे हो? उम्मीद है आप सब कुशल ही होंगे। तो चलो बच्चों, आज की तासिका को शुरुआत करते हैं। बच्चों, आज की तासिका में हम जो पाठ पढ़ने जा रहे हैं वो है सपूत। और यह पाठ एक कथा के रूप में आपको दिया गया है। और इस कथा में हम क्या देखने जा रहे हैं कि एक अच्छे पुत्र के कौन-कौन से गुण होते हैं और यही गुण आपको इस पाठ में बताए गए हैं। अच्छा पुत्र माँ-बाप की सेवा करता है और उनका सहारा बनता है, उनकी बुढ़ापे की काठी बनता है, उन, उनको सहारा देता है, उनके बुरे वक्त में उनके साथ खड़ा रहता है और उसे ही हम कहते हैं सपूत। ऐसा लड़का या ऐसा पुत्र कि जिसे अपने कर्तव्य की जानकारी होती है और अपने कर्तव्य का पालन वह करता रहता है, अपनी माँ बाप की सेवा करता है, उसे हम क्या कहते हैं? सपूत। लेकिन बच्चों, क्या होता है पता आपको कि हर एक माँ को लगता है कि मेरा बेटा ही सबसे अच्छा है और वह अपने बच्चों के अंदर जो भी गुण होते हैं, फिर वो अच्छे गुण हो या फिर अवगुण हो, लेकिन माँ को अपना ही बच्चा सबसे अच्छा लगता है। लेकिन हम सपूत किसे कहेंगे, तो ये इस पाठ द्वारा हम जान लेंगे। बच्चों, यह एक बहुत पुरानी कहानी है, बहुत पुरानी बात है। फुलेरा नामक एक आदर्श गांव था। गांव में हर तरफ स्वच्छता थी। तो बच्चों, हम आदर्श गांव किसे कहेंगे? तो ऐसा गांव जिसमें स्वच्छता की ओर ध्यान दिया गया है। आप इस चित्र में भी देख सकते हो ना कि ये जो फुलेरा गांव है बहुत ही स्वच्छ है, वहाँ पर आपको कहीं भी गंदगी दिखाई नहीं दे रही है, साफ सफाई की ओर बहुत ही ध्यान दिया गया है। तो ऐसा ही एक गांव था जो आदर्श था और जिसका नाम था फुलेरा। गांव की गलियों में नियमित रूप से झाड़ू लगाई जाती थी। उस गांव में क्या होता था? नियमित रोज से, नियमित मतलब रोज झाड़ू लगाई जाती थी। गांव की जो गलियां थी वह बहुत ही स्वच्छ थी, कहीं पर भी आपको कचरा या फिर कुछ भी कूड़ा नहीं दिखाई देता था।
नालियाँ रोज साफ की जाती थी। लिपाई पुताई करके घर आँगन सुंदर रखा जाता था। परिसर में बड़ी संख्या में पेड़ पौधे थे। तो गाँव की जो नालियाँ हैं, नालियाँ मतलब जो गटर होते हैं, उनको रोज़ साफ किया जाता था ताकि कहीं भी गंदगी ना हो। लिपाई पुताई करके घर आँगन सुंदर रखा जाता था। लिपाई पुताई करना मतलब घर को अच्छी तरह से रंग देना, जिसे हम कलर करना कहते हैं। तो इस तरह से लिपाई पुताई करके घर को और आँगन को भी बहुत ही सुंदर रखा जाता था। आँगन को सजाया जाता था, उस पर रंगोली निकाली जाती थी और जो गड्ढे होते हैं आँगन में उसे भर कर उसे भी साफ सुथरा किया जाता था। परिसर में बहुत ही ज़्यादा संख्या में आपको पेड़ पौधे दिखाई देते थे, क्योंकि पेड़ लगाने से क्या होता है कि हमारा जो पर्यावरण है वह सुरक्षित रहता है, स्वच्छ रहता है और हमारा जो पर्यावरण जो आसपास का जो परिसर होता है वो बहुत ही सुंदर दिखता है। और इसीलिए इस फुलेरा गाँव को बहुत ही आदर्श गाँव माना जाता था, क्योंकि इस गाँव में इन सब चीज़ों की ओर ध्यान दिया जाता था। कुएँ का पानी निर्मल रखने के लिए आवश्यक सावधानियाँ बरती जाती थी। कुआँ मतलब वेल और निर्मल मतलब स्वच्छ। तो जो ये जो कुएँ का पानी है उसे स्वच्छ रखने के लिए अलग अलग प्रकार की सावधानियाँ रखी जाती थी, जिससे कि ये पानी गंदा न हो। एक दिन पनघट पर तीन स्त्रियाँ पानी भर रही थी। वे अपने अपने लाडले के गुणों का बखान कर रही थी। जैसे कि मैंने आपको बताया बच्चों, हर एक स्त्री को अपना जो बच्चा होता है वही सबसे अच्छा लगता है कि मेरा पुत्र ही क्या है, सबसे गुणी है, ऐसा लगता है। तो एक दिन इसी गाँव की तीन औरतें थी, तीन स्त्रियाँ थी, वह पनघट पर, पनघट मतलब जहाँ पर हम पानी भरने जाते हैं, वहाँ पर पानी भर रही थी। और उसी वक्त वो क्या कर रही थी, तो अपने अपने लाडले के गुणों का बखान कर रही थी। बखान करना मतलब वर्णन करना। तो मेरा पुत्र कितना अच्छा है और सबसे अलग किस तरह से है और सबसे गुणी किस तरह से है, यह वह हर एक स्त्री अपने अपने लाडले का वर्णन कर रही थी।
एक बोली, बहन, मेरा सपूत बड़ा विद्वान है। जब से शहर से पढ़कर आया है, चारों ओर उसकी धूम मची है। तो उसमें से जो एक स्त्री थी, वह कहने लगी कि मेरा सपूत बड़ा विद्वान है। विद्वान मतलब ज्ञानी है, बहुत ही उसके पास नॉलेज है, इंटेलिजेंट है। जब से वह शहर से पढ़कर आया है, चारों ओर उसकी धूम मची है, मतलब लोग उसका गुणगान गा रहे हैं, क्योंकि वह बहुत ही विद्वान है। अब उसे वह विद्वान क्यों कह रही थी? क्योंकि वह बड़े बड़े ग्रंथ पढ़ लेता है, आकाश के तारों को देखकर उनके नाम बता देता है, देश विदेश की सभी बातों का उसे पता है। तो वह जो पहली स्त्री थी वो बोल रही थी कि मेरा बच्चा बहुत ही विद्वान है, वह क्या करता है तो बड़े बड़े ग्रंथ पढ़ लेता है, बड़ी बड़ी जो पुस्तकें होती है वह पढ़ लेता है। उसको आकाश के तारों को देखकर वह उन सारे तारों के नाम भी बता देता है। उसी के साथ साथ देश विदेश की सभी बातों का उसे पता है और इसीलिए मेरा ही पुत्र सपूत है, ऐसा वह कहती है। तो यह पहली स्त्री की बात सुनते ही दूसरी स्त्री को जोश आया और उसने बोलना शुरू किया। तो दूसरी ने क्या बोला? दूसरी ने जोश में झट से आगे बढ़कर कहा, अरे सखी, मेरे लाल जैसा बली तो दस पांच गांव में भी देखने को नहीं मिलेगा। पाँच सौ दंड बैठक वह रोज सुबह लगाता है। तो जो दूसरी थी उसने जब सुना कि अरे ये अपने बच्चे का वर्णन कर रही है, अपने बच्चे के गुणगान गा रही है, तो इसने भी जोश में आके बोलना शुरू किया और उसने कहा कि मेरे लाल जैसा बली, बली मतलब बलवान, तो दस पाँच गांव में भी देखने को नहीं मिलेगा। पाँच सौ दंड बैठक वह रोज सुबह लगाता है, मतलब बहुत ही कसरत करता है। अखाड़े में जब ताल ठोक कर उतर पड़ता है तो बड़े बड़े पहलवान उसका मुकाबला करने से घबराते हैं। वह मेरा सपूत है। तो जो दूसरी औरत थी उसने बताया कि मेरा लड़का सपूत है, क्योंकि जब वो अखाड़े में उतरता है ना तो बड़े बड़े पहलवान भी उसके साथ मुकाबला करने से घबराते हैं, उसके साथ प्रतियोगिता लड़ने से डरते हैं, उससे कंपटीशन कोई भी करना नहीं चाहता, डरते हैं सब लोग, क्योंकि वह बहुत ही बलवान है और इसीलिए मेरा पुत्र ही सपूत है।
जब तीसरी स्त्री की बारी थी, पर वह चुप रही। इस पर उन दोनों ने कहा, बहन, तुम चुप क्यों हो? लगता है तुम्हारा लड़का कपूत निकला। अब जब ये दोनों स्त्रियाँ अपने अपने बच्चों बच्चों का गुणगान गा रही थी, तब तीसरी स्त्री चुपचाप खड़ी थी। यह देखकर उन दोनों ने उससे पूछा कि क्या हुआ बहन, तुम चुपचाप क्यों खड़ी हो? क्या तुम्हारा लड़का कपूत निकला? कपूत मतलब दुर्गुणी निकला। तीसरी स्त्री बिना किसी जोश या गर्व से बोली, बहनों, सपूत या कपूत जैसे शब्द तो मैं नहीं समझती, पर मेरा लाल मेरे लिए बहुत अच्छा है। वह सीधे साधे स्वभाव का साधारण किसान है। तो उसने बताया कि बहनों, मेरा लड़का जो है, मुझे तो ये पता नहीं कि सपूत कैसा होता है और कपूत कैसा होता है, लेकिन मेरा लड़का बहुत ही अच्छा है। मेरा लाल मतलब मेरा जो लड़का है, लाडला है, वह बहुत ही अच्छा है। और वो कैसा है? तो वह एकदम सीधे साधे स्वभाव का है। और वह कौन है? तो एक सीधा साधा किसान है। जैसे पहले स्त्री ने बताया कि मेरा लड़का विद्वान है, दूसरे ने बताया कि मेरा लड़का कौन है? बलवान है। अब इसने बताया कि मेरा लड़का कौन है? एक सीधे साधे स्वभाव का किसान है। किसान मतलब क्या बच्चों? किसान मतलब फार्मर। दिन भर खेत में जुता रहता है, शाम को घर का काम करता है। आज बहुत कहने सुनने पर वह मेला देखने गया है, इसीलिए मुझे पानी भरने आना पड़ा। अब उसने कहा कि मेरा लड़का अच्छा क्यों है? क्योंकि वह दिन भर खेत में जुता रहता है, मतलब खेतों में काम करता है, दिन भर वह काम करता है। और जब शाम को घर आता है तो घर घर के भी काम वो करता है, मुझे भी काम में हाथ बटाता है। और आज क्या हुआ है? तो बहुत मैंने उसको आ, कहा, इसीलिए वह मेला देखने गया है और इसी वजह से आज मुझे पानी भरने के लिए आना पड़ा, नहीं तो मेरा लड़का ही पानी भरने का भी काम करता है। तो इस तरह से बच्चों हमने देखा कि अब अब तक जो कहानी हमने देखी कि जिसमें तीन औरतें हैं। पहले तो हमने देखा कि फुलेरा नाम का गांव है, वह आदर्श गांव है और उसे आदर्श गांव क्यों कहते हैं वो भी हमने देखा, क्योंकि उस गांव में बहुत ही स्वच्छता की ओर ध्यान दिया जाता है। वहाँ की गलियाँ बहुत ही स्वच्छ हैं, पीने के पानी को स्वच्छ रखने के लिए सावधानियाँ बरती जाती है।
हर घर और आंगन को सुसज्जित रखा जाता है, सजाया जाता है। उसके साथ ही गांव की जो नालियाँ हैं उनकी सफाई रोज़ होती है, गांव की गलियों को साफ रखा जाता है और इसी वजह से यह गांव आदर्श गांव है। उसके बाद हमने देखा बच्चों कि कैसे गांव की जो तीन औरतें हैं अपने अपने बच्चों के गुणों का वर्णन करती है। तो इसके आगे का जो पाठ है, इसके आगे की जो कहानी है, वह हम अगली तासिका में देखेंगे। अब हम बच्चों इस पाठ में आए कुछ शब्द देखते हैं और उनके अर्थ को समझते हैं। पहला शब्द है नियमित। नियमित का अर्थ होता है रोज। परिसर का अर्थ है अहाता मतलब कंपाउंड। निर्मल मतलब शुद्ध। सावधानी इस शब्द का अर्थ है सतर्कता। बखान इस शब्द का अर्थ है वर्णन। बलि, बलि मतलब बलवान। मुकाबला मतलब प्रतियोगिता। कपूत मतलब दुर्गुणी, जिसके अंदर अच्छे गुण नहीं होते उसे कहा जाता है दुर्गुणी। पछाड़ना, पछाड़ना मतलब हरा देना। स्वच्छता मतलब सफाई। लिपाई पुताई, हमने देखा कि गांव के घरों की लिपाई पुताई की जाती है, मतलब घर में रंग लगवाया जाता है। उसके बाद का शब्द देखिए पनघट। पनघट मतलब जहाँ पर पानी भरने की जो जगह होती है उसे कहा जाता है पनघट। सुसज्जित, सुसज्जित मतलब सजा हुआ। विद्वान, विद्वान इस शब्द का अर्थ है ज्ञानी। ग्रंथ, हमने देखा कि जो पहली औरत है, पहली स्त्री है, वो कहती है कि मेरा लड़का विद्वान है, वह बड़े बड़े ग्रंथ पढ़ता है और ग्रंथ का मतलब होता है बड़ी बड़ी पुस्तकें। इसके बाद बच्चों हम देखते हैं कुछ प्रश्न, जैसे कोष्टक में से उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। अब यहाँ पर आपको कोष्टक दिया है, कोष्टक का मतलब है ब्रैकेट। उस ब्रैकेट में, उस कोष्टक में कुछ शब्द दिए हैं। आपको क्या करना है, आपको जो नीचे वाक्य दिए हैं तो इस कोष्टक में से उचित शब्द को चुनकर वहाँ पर आपको लिखना है। अब कोष्टक में कौन कौन से शब्द हैं, तो सीधे साधे, मुकाबला, गुणों, ग्रंथ और संकोच। पहला वाक्य देखिए, तीन स्त्रियां अपने अपने लाडले के डैश का बखान कर रही थी। अब इसके लिए उचित शब्द है गुणों, तो वाक्य होता है तीन स्त्रियां अपने अपने लाडले के गुणों का बखान कर रही थी।
दूसरा वाक्य देखिए, पहली स्त्री का बेटा बड़े बड़े डैश पढ़ लेता है। अब यहाँ पर उचित शब्द है ग्रंथ, तो वाक्य होगा पहली स्त्री का बेटा बड़े बड़े ग्रंथ पढ़ लेता है। आगे का वाक्य देखिए, अखाड़े में जब वह उतरता है तो बड़े बड़े पहलवान तक उसका डैश करने से घबराते हैं। अब यहाँ पर उचित शब्द है मुकाबला और वाक्य बनता है अखाड़े में जब वह उतरता है तो बड़े बड़े पहलवान तक उसका मुकाबला करने से घबराते हैं। आगे का वाक्य देखिए, मेरा लाल भी सीधे साधे स्वभाव का साधारण किसान है। यहाँ पर रिक्त स्थान पर हमने जो शब्द लिखा है वो है सीधे साधे। पांचवा वाक्य देखिए, दूसरी स्त्री का पहलवान पुत्र मतवाले डैश की तरह झूम रहा था। अब यहाँ पर उचित शब्द है हाथी, तो वाक्य बनता है दूसरी स्त्री का पहलवान पुत्र मतवाले हाथी की तरह झूम रहा था। तो बच्चों, इस पाठ में आज हमने एक छोटी सी कहानी देखी जो अभी कुछ बाकी है, वह हम अगली तासिका में देखेंगे। और इस पाठ में हमें यह समझना है कि कर्तव्य और सेवा के बिना ज्ञान और बल अधूरा होता है। आपके पास कितना भी ज्ञान हो, आपके पास कितना भी बल हो, कितनी भी ताकत हो, लेकिन जब तक आपके मन में किसी के बारे में, अपनी माता-पिता के बारे में कर्तव्य की भावना नहीं होगी, सेवा की भावना नहीं होगी, तो आपका ये ज्ञान, आपका ये बल कैसा है, अधूरा है। तो चलो बच्चों, मिलते हैं अपनी अगली तासिका में। धन्यवाद।